Find the zeros of the quadratic polynomial, यानी कि यहाँ पर आपको एफ एक्स का जो वैल्यू दे रखा है ये आपका दे रखा है two x square minus eleven x plus का फिफ्टीन, पंद्रह, है ना। देख लीजिए यहाँ पर कि टू एक्स स्क्वायर माइनस का इलेवन एक्स प्लस में पंद्रह, और इसको थोड़ा सा ना एफ एक्स के साथ कंपेरिजन कर दीजिए आप यहाँ पे। तो ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में सी होता है आपका बेसिक, इसका जनरल फॉर्मेट है ना। तो अगर इसका जनरल फॉर्मेट ये है तो ए का मान, बी का मान, सी का मान आप यहाँ पे निकाल लो फटाक से। तो ए का मान कितना हो जाएगा टू, बी का मान निगेटिव का वन, सी का मान आपका पंद्रह। जैसे ये चीज़ आ गया, आपको क्या करना है, इसका मिडिल टर्म तोड़ लीजिए और फैक्टर्स का फाइंड आउट कीजिए। प्लस का पंद्रह, आपको लाना कितना है तीस, कितना आएगा तीस आएगा, और तीस को दो भागों में तोड़ना है कि जोड़ने या फिर घटाने पर आपका ग्यारह आ जाए। तो छः और पाँच तोड़ सकते हो, छः पच्चीस तीस और छः और पाँच ग्यारह होता है। तो एक जगह सिक्स ले लो, एक जगह आप फाइव ले लो, दोनों में आप एक सिक्स लगा लो, यहाँ पर निगेटिव और यहाँ पर भी निगेटिव हो जाएगा, क्योंकि दोनों को जोड़ने पर आपका निगेटिव का इलेवन आ जाएगा। बगल में पंद्रह और इधर आपका टू एक्स स्क्वायर का टू एक्स स्क्वायर बराबर के साथ जीरो ले लो। कॉमन निकालिए जरा, तो टू एक्स कॉमन निकलेगा तो यहाँ पे बचेगा आपका एक्स माइनस थ्री, यहाँ पे आपका फाइव कॉमन निकलेगा, फिर से बचेगा आपका एक्स माइनस थ्री बराबर में जीरो। एक्स माइनस तीन को कॉमन निकाल लो और इधर बचेगा आपका टू एक्स माइनस में फाइव इक्वल टू जीरो। अब इस चीज़ के बाद आपको यहाँ पर एक्स का मान तीन और एक्स का मान यहाँ पे फाइव बाई टू हो जाएगा जब दोनों का आप जीरो जीरो के बराबर रखोगे तब। इसके बाद आपको आपको निकालना है sum of zeros and product of zeros. तो पहला निकालिएगा आप यहाँ पे sum of zeros, sum of zeros. Sum of zeros का मतलब अल्फा और प्लस बीटा का मान, तो ये रहा आपका अल्फा और दूसरे वाले को मान लो आप बीटा। तो थ्री प्लस का फाइव बाई टू को करना पड़ेगा यहाँ पे, और second one is product of zeros, product of zeros यानी कि अल्फा इंटू बीटा निकालना पड़ेगा। तो तीन गुने पाँच बटा दो निकालना पड़ेगा आपको यहाँ पे। अब बस यहाँ पे जोड़िए, जोड़िएगा तो एलसीएम आपका टू, ये आपका हो जाएगा सिक्स प्लस में five, that means eleven by two. अब इलेवन बाई टू आपका पॉजिटिव आया है तो इसको क्या करना पड़ेगा, आपको निगेटिव बदलना पड़ेगा। तो इलेवन बाई टू का इलेवन बाई टू ले लीजिए और एक निगेटिव इलेवन को दे दीजिए और एक निगेटिव को बाहर रख दीजिए ताकि निगेटिव निगेटिव पॉजिटिव हो जाए आपका। माइनस का माइनस लगा हुआ रहेगा। ये जो आपका माइनस का इलेवन किसके लिए दिख रहा है आपको, बी के लिए, तो यहाँ पे निगेटिव का बी डिवाइड में टू किसके लिए दिख रहा है, ए के लिए, तो यहाँ पर ए हो जाएगा। सिमिलरली यहाँ पे करोगे सॉल्व तो फिफ्टीन बाई टू हो जाएगा। फिफ्टीन कहाँ पे दिख रहा है, सी पार्ट है, तो ये आपका सी, और टू कहाँ पे दिख रहा है, ऊपर ए वाले पास, तो यहाँ पे ए लिख लो। तो सी हो जाएगा आपका यहाँ पे कांस्टेंट टर्म, और ए को क्या कहिएगा आप, coefficient of, coefficient of x square है ना, coefficient of x square. Similarly यहाँ पर भी क्या करेगा आप, माइनस का बी है तो आप लिख लीजिएगा कि कोफिशिएंट ऑफ बी नेगेटिव का और कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, बस इतना ही करना होता है हर बार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा।